Hello everyone, welcome back to Parcham. इस ज्योग्राफी सीरीज में अगला जो टॉपिक मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ वो है mountain range in India. Basically काफ़ी सारी माउंटेन रेंज भारत में पाई जाती है, जैसे कि हिमालय रेंजेस हैं जो कि नॉर्थ ईस्ट तक फैली हुई हैं, अरावली है, विंध्य रेंज, सतपुड़ा, western ghats की रेंज जैसे कि आपकी अन्नामलाई, इसके अलावा नीलगिरी पहाड़ियाँ, कार्डमम हिल्स, western ghats में भी आपको महेंद्र मिलेगा, नालकोंडा, बेलीकोंडा, ये सभी पीक्स आपको eastern ghats में मिलेंगी। तो ये सभी के सभी माउंटेन रेंज होती हैं हमारे भारत में, तो इन्हीं के बारे में आज हमें डिस्कस करना है। ठीक है, तो हमारा पार्ट ऑफ डिस्कशन केवल इतना रहने वाला है आज, मतलब हम हिमालय रेंज देखेंगे, अरावली, विंध्य और सतपुड़ा रेंज के बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, अगर आज की क्लास का पीडीएफ आपको चाहिए तो Parcham की website या फिर Parcham के एप्लीकेशन से आपको आज की क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। इसके पहले मैंने काफ़ी सारे वीडियो हमारी इंडियन ज्योग्राफी पे बनाए हुए हैं, आप उसे Parcham की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ठीक है, one more important thing, Parcham की टीम ने आप लोगों के लिए लॉन्च किया है SSC GA course, क्योंकि अभी SSC CHSL exam होने वाले हैं मई में, इसलिए इस कोर्स को तैयार किया गया है, जहां पे polity, geography, history, economy, science और स्टैटिक जीके पीवाईक्यू के साथ अवेलेबल है। तो आप इस कोर्स को भी परचेस कर सकते हैं, बहुत ही रीजनेबल प्राइस है और आपको सारी डिटेल Parcham के एप्लीकेशन पे मिलेंगी। Parcham का ऐप कहाँ पर मिलेगा, आपके प्ले स्टोर में आपको इस एप्लीकेशन की जानकारी मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आप चाहें तो इंडिविजुअल कोर्स भी परचेस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप चाहते हैं कि केवल और केवल मैं ज्योग्राफी ही पढ़ूं, बाकी सब कुछ तो मुझे आता है, तो आप केवल और केवल ज्योग्राफी का कोर्स भी इंडिविजुअल सेपरेट जो है वो परचेस कर सकते हैं। क्लियर हो गया? तो आइए हम सेशन की शुरुआत करेंगे, लेकिन सेशन की शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट सिखा देना चाहती हूँ कि आपको अगर मैं बात करूँ प्लेट टेक्टोनिक की या टेक्टोनिक मूवमेंट्स के बारे में, तो आज से अरबों साल पहले, कई बिलियन ईयर अगो की बात है, ये हमारी अर्थ हुआ करती थी, जिसमें एक बीच में एक लैंडमास हुआ करता था जिसको पेंजिया कहते थे, और इस पेंजिया के चारों तरफ जो है वो वाटर भरा हुआ था जिसको हम पैंथलासा कहते थे। तो ये पेंजिया और पैंथलासा था, इस तरीके से हमारी अर्थ दिखा करती थी। लेकिन टेक्टोनिक मूवमेंट्स के कारण हमारी अर्थ की इंटरनल जो भी गतिविधियां होती हैं, मूवमेंट होते हैं, उसके कारण ये पेंजिया जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया। कौन कौन से दो पार्ट? ऊपर का जो हिस्सा है उसे अंगारा लैंड कहा गया और नीचे के हिस्से को गोंडवाना लैंड कहा गया। ये क्वेश्चन बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन रहा है कि भारत किस हिस्से का पार्ट है, तो भारत जो है वो गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। ठीक है, इसको आपको याद रखना, नीचे वाला। अब आपका जो अंगारा लैंड था ना, उससे आपको नॉर्थ अमेरिका मिल गया, यूरोप मिल गया, एशिया मिल गया, ग्रीनलैंड मिल गया, ये सभी आपको अंगारा लैंड से मिल गए। और जो आपका गोंडवाना लैंड था उससे अफ्रीका, साउथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और पेनिनसुला इंडिया, मतलब प्रायद्वीपीय जो भारत है, जो भारत की प्लेट है वो आपको कहाँ से मिली? अफ्रीका से।
सॉरी इस नीचे वाले हिस्से से, गोंडवाना लैंड से। ठीक है, तो आप कहेंगे या आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि भारत तो एशिया का हिस्सा है और एशिया अंगारा लैंड का पार्ट है, जबकि भारत जो है वो गोंडवाना लैंड का हिस्सा है, ये कैसे पॉसिबल है? ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है। फर्दर जो है वो tectonic plates में मूवमेंट स्टार्ट हुए और ये जो हमारी इंडियन प्लेट मान लेते हैं, ये यूरोशियन प्लेट है, यूरोप और एशिया की प्लेट है और अफ्रीका से जुड़ी हुई यहाँ पर आपको इंडियन प्लेट दिखेगी। इस इंडियन प्लेट ने नॉर्थ की डायरेक्शन में शिफ्ट होना शुरू हुआ। ये नॉर्थ की डायरेक्शन में हमारी इंडियन प्लेट शिफ्ट हो रही है और यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट की टक्कर हो जाती है। और जब यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट आपस में टक्कर होती है तो उससे ही हमारा बनता है हिमालय। ठीक है, और आज भी ये फोर्स काम कर रहा है, इसलिए आज भी लगातार यहाँ पर इन Mountains की हाइट जो है वो इंक्रीज हो रही है। साथ ही साथ ईस्टर्न की तरफ ये फोर्स ज्यादा है, इसलिए आपको जनरली जो ईस्टर्न हिमालय का पोर्शन है वहां पर आपको हाईएस्ट पीक मिलेंगी, जैसे कि माउंट एवरेस्ट हो गया, कंचनजंगा हो गया, as comparison to western Himalaya. Clear? तो आइए हम हिमालय के बारे में बात करेंगे। तो टेक्टोनिक मूवमेंट के कारण टर्शरी पीरियड में हिमालय का बनना शुरू हुआ। हिमालय जो है वो यंगेस्ट और हाईएस्ट Mountain Range है इस पूरे वर्ल्ड में। हिमालय जो है वो जम्मू कश्मीर से स्टार्ट होकर अरुणाचल प्रदेश तक इस तरीके से 2500 किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। ठीक है, साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश में जाने के बाद एक कुछ बैंड हो जाता है जिसे हम सिंटेक्सियल बैंड कहते हैं, और ये सिंटेक्सियल बैंड जो है वो हमारे ईस्टर्न स्टेट से होता हुआ अंडमान तक जाता है। ये पूरी बातें मतलब अराकान योमा तक आपको हिमालय देखने को मिलेगा। ये पूरी की पूरी हिमालय रेंज होती है। अब हमें सीखना है हिमालय का क्लासिफिकेशन। तो हिमालय को हम दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, पहला तो उसके हिल्स के हिसाब से और दूसरा रिवर सिस्टम के हिसाब से भी हिमालय का डिवीजन किया जाता है। तो पहले हम यहाँ पर एक डिवीजन देख लेते हैं और फिर नदियों वाला डिवीजन बाद में समझेंगे। तो देखिएगा, अगर हम हिमालय की बात करें तो सबसे ऊपर का जो हिस्सा है उसे हम ट्रांस हिमालय कहते हैं। ट्रांस हिमालय के बाद आपको ग्रेटर हिमालय मिलता है, ग्रेटर हिमालय के बाद आपको मिडिल हिमालय और मिडिल हिमालय के बाद आपको शिवालिक रेंज मिलती है। शिवालिक रेंज के अलावा यहाँ पे ये आपका ईस्टर्न हिमालय या पूर्वांचल हिमालय का हिस्सा है। तो इन पांचों बातों को हमें पढ़ना है, लेकिन याद क्या रखना है, ये जो ट्रांस हिमालय है ना, एक क्लासिफिकेशन का हिस्सा दिख रहा है, लेकिन trans Himalaya is not a part of Himalaya. Trans Himalaya Himalaya का हिस्सा नहीं है। तो सबसे ऊपर क्या है, trans Himalaya, then greater Himalaya, फिर मिडिल हिमालय और शिवालिक। अब क्वेश्चन कैसे फ्रेम होते हैं, या तो इनकी हाईएस्ट पीक्स पूछेगा, या फिर वो पूछेगा इनके बीच की बाउंड्रीज के बारे में, या वो पूछेगा बताइए कुल्लू घाटी कहाँ पर है या फिर कश्मीर वैली कहाँ पर है। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम होते हैं, या तो इनको नॉर्थ से साउथ लगाने हैं या फिर वेस्ट टू ईस्ट इनको जमाने के लिए आते हैं। यही क्वेश्चन आपको हिमालय के मिलेंगे, पिछले दस साल के क्वेश्चन पेपर उठा के आप अगर देखेंगे तो। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कहानी शुरू होगी, पहले शॉर्ट में बता देती हूँ, फिर हम डिटेल में आगे समझते हैं।
सबसे ऊपर हिस्सा आता है ट्रांस हिमालय का, जो कि हिमालय का हिस्सा नहीं है। ट्रांस हिमालय का मैक्सिमम हिस्सा तिब्बत में आपको मिलता है, इसलिए ट्रांस हिमालय को तिब्बतियन हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। अब इस ट्रांस हिमालय में आपको चार रेंजेस देखने को मिलेंगी। कौन कौन सी है वो चार रेंजेस, तो देखेंगे, लाइन से याद रखना है, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और कैलाश। कैलाश रेंज तो चली गई आपकी तिब्बत के रीजन में, बाकी तीन रह गई भारत में, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और फिर कैलाश। ये चारों की चारों रेंजेस किसके हिस्से हैं? ट्रांस हिमालय का हिस्सा है। इसी काराकोरम रेंज में भारत की हाईएस्ट पीक आपको देखने को मिलेगी और काराकोरम रेंज में भारत की हाईएस्ट पीक आपको मिलेगी K two, which is Godwin Austen, जिसकी हाइट याद रखनी है 8611 मीटर है। क्लियर? तो क्या सीख लिया कि ट्रांस हिमालय सबसे ऊपरी हिस्सा है जो पाकिस्तान पीओके का रीजन और उसके बाद तिब्बत तक फैला हुआ है। ट्रांस हिमालय की चार रेंजेस हैं, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और कैलाश। कैलाश रेंज तिब्बत में आती है, बाकी तीन रेंज भारत में देखने को मिलेंगी। जो काराकोरम रेंज है वहीं पर आपको मिलेगा K two which is Godwin Austen, जिसकी हाइट 8611 मीटर है और भारत की हाईएस्ट पीक जो है वो के टू को माना जाता है। क्लियर हो गया इतनी चीजें। चलो, इसके अलावा यहाँ पे जो लद्दाख और जास्कर है, लद्दाख और जास्कर के बीच में से एक नदी बहती है, उस रिवर का नाम है इंडस रिवर। तो याद रखेंगे लद्दाख और जास्कर के बीच में से कौन सी रिवर बह रही है? इंडस रिवर बहती है और इसी इंडस रिवर के किनारे आपको लेह मिलेगा लद्दाख रीजन में। तो लद्दाख रीजन में आपको लेह मिलेगा और लेह हमारा क्या है? एक कोल्ड डेजर्ट है, क्योंकि डेजर्ट का मतलब ये नहीं होता है कि रेत हो, मिट्टी हो, है ना, जहां पे भी 25 सेंटीमीटर से कम बारिश हो वो उसको हम मरुस्थल बोल सकते हैं। तो लेह आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्लियर हो गई थी चीजें। अब थोड़ा सा नीचे बात करते हैं, ट्रांस हिमालय में हमने क्या सीख लिया? ऊपर का हिस्सा ट्रांस हिमालय था जिसमें काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और कैलाश रेंजेस थी। इसके बाद आता है आपका ग्रेट हिमालय। ग्रेट हिमालय जिसको हम हिमाद्री के नाम से भी जानते हैं क्योंकि पूरे समय बर्फ से ही ढका रहता है, तो ये आपके बेसिकली हिमालय का हिस्सा है। ग्रेट हिमालय और आपका ट्रांस हिमालय के बीच में एक इमेजिनरी लाइन या एक बाउंड्री लाइन है जिसको हम I T S Z Indo Tsangpo suture zone कहते हैं। इंडो मतलब इंडस रिवर, सांगपो मतलब ब्रह्मपुत्र रिवर, तो इंडो सांगपो सचर जोन कहते हैं, जो कि ट्रांस हिमालय और ग्रेट हिमालय को सेपरेट करती है। ठीक है, फिर ग्रेट हिमालय के नीचे आता है आपका मिडिल हिमालय। ग्रेट हिमालय के नीचे क्या आएगा? मिडिल हिमालय। तो यहाँ पे ग्रेट हिमालय और मिडिल हिमालय के बीच में भी एक बाउंड्री है जिसका नाम है M C T, main control thrust. तो ये आपको यहाँ पर मिलेगी। फिर मिडिल हिमालय और शिवालिक के बीच में भी आपको एक इमेजिनरी लाइन या बाउंड्री मिलेगी जिसको एम बी एफ या एम बी टी भी लिखा होता है, कुछ बुक में बोलते हैं, मेन बाउंड्री फॉल्ट या मेन बाउंड्री थ्रस्ट। तो ये आपको बाउंड्री याद रखनी है। शिवालिक सबसे नया है जो कि आज भी बन रहा है, इसलिए इसका एलिवेशन, इसके एल्टीट्यूड्स आपको क्या मिलेंगे, कम मिलेंगे। सबसे ज्यादा एल्टीट्यूड किसका होगा, ग्रेटर हिमालय का होगा। ग्रेटर हिमालय में ही हाईएस्ट पीक मिलेंगी। हो गया, तो ट्रांस हिमालय समझ गए हम, पूरा समझा दिया मैंने। ट्रांस हिमालय जो है वो आपको देखा कि तिब्बती हिमालय है, जास्कर, लद्दाख, कैलाश, काराकोरम रेंजेस हैं यहाँ पर। इसमें आपको काराकोरम रेंज मिलेगी और इसी काराकोरम रेंज में आपको सियाचिन ग्लेशियर मिलेगा। और अभी आपने कुछ समय पहले ही देखा होगा चाइना और भारत के बीच में यहाँ पे फेस ऑफ की कंडीशन बनी थी। काराकोरम रेंज, अ, जो है वो पाकिस्तान, इंडिया और चाइना तक फैली हुई है। पाकिस्तान के बाल्टिस्तान रीजन में, लद्दाख रीजन भारत में और जिंजियांग रीजन चाइना में ये फैली हुई है। क्लियर हो गया इतनी चीजें। आगे बात करते हैं हम लद्दाख रेंज, इसमें आपको लेह देखने को मिलेगा। नागा पर्वत, तो नागा पर्वत आपको जास्कर रेंज में देखने को मिलेंगे, काराकोरम, लद्दाख और उसके बाद जास्कर है जहाँ पे प-, आपको नागा पर्वत देखने को मिलेंगे। और अंत में आता है कैलाश रेंज जो कि आपको माउंट कैलाश मिलेगा, जहां से इंडस रिवर का ओरिजिनेट है। कहाँ से निकलती है सिंधु नदी? तो कैलाश माउंटेन से, मतलब मानसरोवर से ही तो निकलती है। चलो फिर हमने ये I T S Z देख लिया, इंडो सांगपो सचर जोन। फिर हमने M C T main central thrust, M B T main boundary thrust या मेन बाउंड्री फॉल्ट। और फिर देखिएगा ये तो हो गया आपका ट्रांस हिमालय और ग्रेट हिमालय के बीच में I T S Z, कोई दिक्कत नहीं है। फिर ग्रेट हिमालय और मिडिल हिमालय के बीच में हो गया एम सी टी, कोई दिक्कत नहीं है। और मिडिल हिमालय और शिवालिक के बीच में हो गया एम बी एफ। अब ये देखिए माउंटेन है, इन माउंटेन से काफी सारी नदियां निकलती हैं। नदियां जब आती तो अपने साथ कंकड़, फट-, पत्थर, डेवरीज, इसके अलावा छोटे-छोटे रॉक्स भी लेकर आते हैं जिसके सेडिमेंट्स इकट्ठे होते जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर गंगा ब्रह्मपुत्र का प्लेन बना है, है ना, गंगा ब्रह्मपुत्र का प्लेन बना है। तो यहाँ पर शिवालिक और गंगा ब्रह्मपुत्र के प्लेन को सेपरेट करने वाली लाइन जो है वो एच एफ एफ है, मतलब हिमालय फ्रंटल फॉल्ट। क्लियर? तो ये इमेजिनरी लाइंस को भी आपको याद रखना है। अब हम बात कर रहे हैं ग्रेट हिमालय के बारे में। तो ग्रेट हिमालय का जो एलिवेशन एवरेज है वो 6100 मीटर है अबव द सी लेवल। ये जो आपका ग्रेट हिमालय है इस तरीके से देखेंगे और यहाँ पर टर्मिनेट हो जाएगा by the synclinal bend Namcha Barwa से होते हुए। ठीक है, इतनी चीजें। अब यहाँ पे ग्रेट हिमालय में आपको हाईएस्ट पीक देखने को मिलेंगे पूरे वर्ल्ड की। जैसे कि अगर हम बात करते हैं माउंट एवरेस्ट, तो माउंट एवरेस्ट आपको नेपाल में देखने को मिलेगा जो कि ग्रेट हिमालय का हिस्सा है, जिसकी हाइट कितनी है, 8848 मीटर है। कहीं कहीं कुछ कुछ बुक्स में 8850 मीटर भी लिखी होती है। कई बार बर्फबारी पड़ने से इसकी हाइट इंक्रीज हो जाती है। इनफैक्ट अभी जो प्रेशर लग रहा है उसके कारण भी इसकी हाइट इंक्रीज हो जाती है। तो नेपाल और चाइना का एक ग्रुप बना था जिसने पूरा इसके एल्टीट्यूड को कैलकुलेट किया और बोला कि 86 सेंटीमीटर जो है यहाँ पर हाइट इंक्रीज हो गई है हिमालय की। ठीक है, तो माउंट एवरेस्ट कितना है? 8848 मीटर है। इसको नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है और चाइना के लोग इसको मदर ऑफ द वर्ल्ड, मतलब जो तिब्बत के लोग हैं, इसको चोमोलुंगमा के नाम से जानते हैं। अब इसी आपका जो ग्रेट हिमालय है, इसी में आपको एक और रेंज मिलती है जो कि भारत और नेपाल की बाउंड्री पे है, जिसको हम कंचनजंगा के नाम से जानते हैं, मतलब सिक्किम और नेपाल की बाउंड्री पे है कंचनजंगा, जिसकी हाइट 8598 मीटर है कंचनजंगा, ठीक है। तो हमें अब ध्यान से सुनिएगा, अगर क्वेश्चन आता है कि भारत की हाईएस्ट पीक क्या है तो बता देना के टू गाडविन आस्टिन है। अगर पूछा जाता है पूरे वर्ल्ड की हाईएस्ट पीक क्या है तो माउंट एवरेस्ट है। अगर भारत में हिमालय की हाईएस्ट पीक क्या है तो भारत में हिमालय की हाईएस्ट पीक कंचनजंगा है, क्योंकि हमें पता है K two is not a part of Himalaya, it is a part of trans Himalaya only, right. तो कंचनजंगा जो है वो भारत में हिमालय की हाईएस्ट पीक होगी। क्लियर हो गया? ये तीनों क्वेश्चन में आपको डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। कंचनजंगा हमने देखा है थर्ड हाईएस्ट पीक है पूरे वर्ल्ड की और भारत में भी आती, भारत में हिमालय की सबसे बड़ी पीक है, ठीक है। नेपाल सिक्किम की बॉर्डर पर ये सिचुएटेड है। इसके बाद आता है नंदा देवी, जो हमारा उत्तराखंड का रीजन है, जो कुमायूं हिमालय का रीजन है, ठीक है। वहां पर आपको नंदा देवी देखने को मिलेगा, जिसकी हाइट 7816 मीटर है, जो कि इंडिया के गढ़वाल रीजन में आता है। ये हाईएस्ट पीक है which is located all inside the boundary of India और साथ ही साथ वर्ल्ड की ट्वेंटी थर्ड नंबर की हाईएस्ट पीक है। क्लियर? अब यहाँ पे ग्रेट हिमालय और मिडिल हिमालय के बीच में ये पूरा हो गया वैली पोर्शन। यहाँ ग्रेट हिमालय और मिडिल हिमालय के बीच में आपको, अ, मिलेगी कश्मीर वैली। कौन सी वैली मिलेगी? कश्मीर वैली में मिलेगी। कुल्लू और कांगड़ा वैली भी आपको ग्रेट हिमालय और मिडिल हिमालय के बीच में मिलेगी। तो ग्रेट हिमालय और मिडिल हिमालय के बीच में कुल्लू वैली, कश्मीर वैली और कांगड़ा वैली मिलेगी। और अगर हम मिडिल हिमालय से शिवालिक के बीच में जाएंगे तो आपको मसूरी, शिमला, दार्जिलिंग, रानीखेत ये सब मिलेंगे। तो बेसिकली जो मिडिल हिमालय के आसपास का रीजन है ना, वो ह्यूमन एक्टिविटी के लिए जाना जाता है, ह्यूमन फ्रेंडली है, यहाँ पे लोग घूमने के लिए जाते हैं। अब यहाँ पे जो मिडिल हिमालय है ना, उसको भी हमने चार रेंजेस में डिवाइड करके रखा है। जैसे कि हमने ट्रांस हिमालय को डिवाइड किया था ना काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और कैलाश में, वैसे ही हमने मिडिल हिमालय को भी चार रेंजेस में डिवाइड करके रखा है। कौन कौन से? सबसे ऊपर पीर पंजाल, फिर धौलाधर, मसूरी और महाभारत। पीर पंजाल जम्मू में मिल जाएगी, धौलाधर जो है आपको हिमाचल प्रदेश में, मसूरी उत्तराखंड में, और जो महाभारत है ये नेपाल में आपको देखने को मिलेगी। क्लियर हो गया? तो पीर पंजाल, धौलाधर, मसूरी और आपका महाभारत, यही आपको इसी सीक्वेंस में याद रखना है। उत्तराखंड का ये जो आपका मसूरी रेंज है, इसमें आपको नाग टिब्बा भी देखने को मिलेगा।
क्लियर? तो पीर पंजाल रेंज यहाँ पर है, ये जो कश्मीर वैली, अ, पीर पंजाल रेंज और जास्कर रेंज के बीच में ही आती है बेसिकली। ठीक है, यहाँ पे आपको पीर पंजाल पास भी मिलेगा, बनिहाल पास भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और बनिहाल पास जो है वो जम्मू और श्रीनगर को कनेक्ट भी करने का काम करता है। जवाहर टनल जो है वो बनिहाल पास से ही गई हुई है। ठीक, अगली बात करते हैं वैली। तो पीर पंजाल और जास्कर रेंज के बीच में कश्मीर वैली है। हिमाचल प्रदेश में कांगड़ा वैली मिलेगी और कुल्लू वैली आपको रावी नदी के तट पर मिलेगी। धौलाधर रेंज, तो धौलाधर रेंज की हाईएस्ट पीक हनुमान जी का टिब्बा है, जिसको हम व्हाइट माउंटेन के नाम से भी जानते हैं। धौलाधर रेंज में मनाली और शिमला देखने को मिलेंगे। Shivalik which is the outer Himalaya, जो कि आज भी बन रहा है, इसलिए इसका एलिवेशन कम है। इसका जो एल्टीट्यूड है वो 600 से 1500 मीटर के बीच में है। इसको हम लेसर हिमालय के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं शिवालिक रेंज के बारे में और मिडिल हिमालय में, तो मिडिल हिमालय में कुछ ग्रासलैंड्स मिलते हैं। मिडिल हिमालय में जो ग्रासलैंड या घास के मैदान पाए जाते हैं उनको हम मर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं? मर्ग। जैसे कि आपने सुना होगा सोनमर्ग, गुलमर्ग, तो ये मर्ग जो है बेसिकली, अ, वर्ड यूज होता है जो कि घास के मैदान होते हैं। क्लियर? वैसे ही जो शिवालिक रेंज है वहां पे भी आपको प्लेन और कुछ ग्रासलैंड्स मिलते हैं जिनको हम दून, जिनको हम दून या फिर द्वार के नाम से जानते हैं, जैसे कि देहरादून और हरिद्वार। तो द्वार और दून वर्ड भी हम ग्रासलैंड या प्लेन के लिए यूज करते हैं। अब यहाँ पे जो शिवालिक है उसको हम एंशिएंट समय पे मनक पर्वत के नाम से, मानक पर्वत के नाम से जानते थे, जिसे हम बोलते हैं ट्रेसेस ऑफ शिवा। अब यहाँ पर शिवालिक रेंज में जम्मू रीजन में जम्मू हिल मिलेंगी, डफला, मिरी, अबोर, मिसमी ये अरुणाचल प्रदेश में मिलेंगी, दांग रेंज आपको उत्तराखंड में और चूरिया घाट ये आपको नेपाल में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हिमालय चल रहा था और यहाँ पर ये, यहाँ पे देखेंगे डफला, मिरी, अबोर, मिसमी ये सभी अरुणाचल प्रदेश में आ गए। उसके बाद ये सिंटेक्सियल बैंड इस तरीके से दिखेगा। तो इस सिंटेक्सियल बैंड में आप देखेंगे अरुणाचल प्रदेश और यहाँ पे म्यांमार की बाउंड्री बनाता हुआ पटकाई बूम मिलेगा। ठीक है, इसके बाद अगर आप नागालैंड में जाएंगे तो नागा हिल मिलेंगे, मणिपुर में आप जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर इसके अलावा आप देखेंगे बराली रेंज भी असम में आपको देखने को मिलेगी, मिकिर रेशमा आपको असम में देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो मीजो हिल्स है जिनको हम ब्लू माउंटेन भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे हाईएस्ट पीक ब्लू माउंटेन है, वो आपको मिजोरम में देखने को मिलेगा। और फिर गारो खासी जयंती आपको कहाँ मिलेंगी, मेघालय में देखने को मिलेगी। तो ये सभी पूर्वांचल या ईस्टर्न हिल्स हैं। एक बार देख लेते हैं क्या-क्या बोलना चाहते हैं हम। तो देखिएगा, Purvanchal hill are the convex to the west. ये पूर्वांचल हिल इंडिया और म्यांमार की बॉर्डर बनाती है और मिजोरम तक एक्सटेंड होती हैं। पटकाई बूम, पटकाई बूम, अ, जो है वो बेसिकली यहाँ पर आपकी, अ, बाउंड्री बना रही है म्यांमार और भारत के बीच में। ये पूरी पटकाई बूम की रेंज है जिसकी हाईएस्ट पीक माउंट सरामती है। बराली रेंज आपको देखने को मिलेगी, मीजो हिल देखने को मिलेगा, जिसको हम लुसाई हिल के नाम से भी जानते हैं। क्लियर हो गया इतनी चीजें। गारो खासी जयंतिया कहाँ है? मेघालय में है। मिकिर रेशमा कहाँ है? आसाम में है। लुसाई हिल कहाँ है? मिजोरम में है, जिसको मीजो हिल भी कह रहा है। नागा हिल कहाँ है? नागालैंड में है, है ना। तो ये सब याद रखना है आपको। अराकान योमा ये भी भारत और नेपाल सॉरी म्यांमार की बाउंड्री बनाती है। पहला डिवीजन तो हमने देखा, हमने हिल्स को देखा। अब हमें नदियों के हिसाब से भी अपने हिमालय को डिवाइड करना है, मतलब हम लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन भी कर सकते हैं हिमालय का। देखिए काफ़ी सारी नदियां जो हैं हिमालय से निकलती हैं। अगर हम बात करते हैं इंडस रिवर और सतलज रिवर के बारे में, तो इंडस और सतलज के बीच का जो हिमालय है उसे हम कश्मीर हिमालय या फिर पंजाब हिमालय के नाम से जानते हैं। ठीक है, जहाँ पर आपको लेह रीजन भी देखने को मिलता है, अमरनाथ गुफा देखने को मिलती है, वैष्णो देवी देखने को मिलता है, ये सभी के सभी कश्मीर हिमालय के हिस्से हैं। तो इंडस और सतलज के बीच का जो हिमालय है उसे हम कश्मीर हिमालय कहेंगे। फिर सतलज से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, सतलज के बाद एक नदी है यहाँ पे काली रिवर। काली रिवर जो है वो भारत और नेपाल की बाउंड्री भी बनाती है। तो सतलज और काली के बीच का जो हिमालय है उसे हम कुमायूं हिमालय के नाम से जानते हैं। आपका जो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व है, नंदा देवी है, गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ, ये सारे के सारे चार धाम, ये सभी के सभी आपको कुमायूं हिमालय के रीजन में ही देखने को मिलेंगे। अगर यहाँ पे डिवीजन में हम चल रहा है तो सबसे बड़ा पोर्शन आता है यहाँ पर नेपाल हिमालय का 800 किलोमीटर का। तो काली रिवर से लेके तीस्ता रिवर तक का जो रीजन है ना वो आपका नेपाल हिमालय देखने को मिलेगा। इसी नेपाल हिमालय में आपको हाईएस्ट पीक जैसे कि माउंट एवरेस्ट और कंचनजंगा देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर ये कुमायूं हिमालय या उत्तराखंड हिमालय में आपको भोटिया ट्राइब मिलेगी। वैसे ही आपको यहाँ पे नेपाल हिमालय सिक्किम के रीजन में आपको लेप्चा ट्राइब भी देखने को मिलेगी। फिर तीस्ता से लेके दिहांग रिवर तक का रीजन हम देखते हैं तो तीस्ता से दिहांग नदी तक का जो ये रीजन है लगभग 700 किलोमीटर का ये रीजन है और ये कहलाता है आपका आसाम हिमालय। ठीक है, तो ये हो गया आपका असम हिमालय। इस तरीके से नदियों के हिसाब से हमने हिमालय को डिवाइड किया है। तो पहले हो गया कश्मीर हिमालय जो इंडस रिवर से सतलज रिवर के बीच में है, जिसे पंजाब हिमालय कहा है। फिर आता है कुमायूं हिमालय, सतलज से काली रिवर के बीच का हिमालय जिसमें नंदा देवी, केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, ये सारी चीज़ें, मसूरी, रानीखेत, नैनीताल, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। फिर आता है नेपाल हिमालय, काली नदी से लेकर तीस्ता रिवर तक का रीजन जो है वो नेपाल हिमालय का रीजन आता है। और फिर असम या ईस्टर्न हिमालय जो है वो तीस्ता रिवर से ब्रह्मपुत्र रिवर या दिहांग रिवर तक का रीजन ये देखने को आपको मिलता है। इस तरीके से हमने हिमालय को क्लासीफाई किया है। अब क्वेश्चन बनता है कि इनको नॉर्थ से साउथ आपको अरेंज करना है, राइट। तो हम देखेंगे पहले नॉर्थ से साउथ। तो देखिए सबसे ऊपर हमने देखा था काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, कैलाश तो हमारे यहाँ है नहीं तो बात नहीं कर रहे। फिर पीरा, पीर पंजाल, धौलाधर, मसूरी, और महाभारत भी हमारे यहाँ नहीं है, गढ़वाल रीजन आप कर लीजिए। तो ये आपको नॉर्थ से साउथ हिमालय की रेंजेस मिलेंगी, जहाँ पे काराकोरम की हाईएस्ट पीक के टू है, जास्कर की हाईएस्ट रेंज कामेत पीक है, पीर पंजाल की हाईएस्ट पीक इंद्रसन है। ठीक है, इनको याद रखना है। अब वैसे ही हम बात करेंगे वेस्ट टू ईस्ट, इस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं। तो देखिएगा गारो, खासी, जयंतिया, मिकिर, रेशमा। तो गारो, खासी, जयंतिया मेघालय में हो गई, मिकिर रेशमा जो है वो असम में हो गई। तो ये वेस्ट टू ईस्ट हो गया। खासी हिल में ही आपको शिलोंग सिटी देखने को मिलेगी। फिर नॉर्थ से साउथ सिंटेक्सियल बैंड था, देखिएगा पटकाई बूम, नागा हिल, बराली हिल, बुबान हिल और लुसाई हिल। लुसाई हिल जिसको मीजो हिल कहा, बुबान हिल मिजोरम और असम में है। इसके अलावा बराली जो है असम और नागालैंड में है, नागा हिल तो नागालैंड में ही है, पटकाई बूम अरुणाचल प्रदेश में है। तो आपने नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट या वेस्ट टू ईस्ट जो भी पीक्स बनती थी जहां से क्वेश्चन बनते हैं वो हमने देख लिए, इनको आपको याद रखना है। क्लियर हो गया चीजें? ओके वाले हम थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं। अरावली बोला जाता है कि अरावली जो है वो भारत की ही नहीं पूरे वर्ल्ड की सबसे पुरा, पुरानी माउंटेन रेंज है। अब बोला जाता है कि 570 मिलियन ईयर अगो अरावली बना था। अरावली जो है वो ओरिजिनेट होता है गुजरात से और दिल्ली तक जाता है, दिल्ली के रायसीना हिल्स तक। जो आपका राष्ट्रपति भवन या जो आपका प्रेसिडेंट हाउस है वो भी आपका रायसीना हिल मतलब अरावली हिल पे है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। लगभग 800 किलोमीटर की रेंज में आपको अरावली हिल देखने को मिलेगा। ये ओल्ड फोल्ड माउंटेन रेंज है और ओल्डेस्ट टेक्टोनिक माउंटेन रेंज है। लेकिन हुआ क्या है, इतने लंबे समय से ये है, लगातार इरोजन होने के कारण, क्लाइमेट का इफेक्ट पड़ने के कारण, वेदरिंग होने के कारण इसकी हाइट जो है वो पहले से क्या हो गई है, कम हो गई है। ठीक है, अरावली की जो हाईएस्ट पीक है वो गुरु शिखर है और इसी गुरु शिखर में आपको एक मिलता है माउंट आबू। माउंट आबू मिलता है जो कि एक हिल स्टेशन में है और इसी गुरु शिखर में आपको दिलवाड़ा जैन मंदिर भी देखने को मिलते हैं। क्लियर? बेसिकली जो आपका अरावली रेंज है वो मार्बल डिपॉजिट के लिए भी जाना जाता है। अब कई सारी नदियां जो हैं वो अरावली रेंज से निकलती हैं। आपने अरावली की लोकेशन अभी अभी देखी, कुछ इस तरीके से अरावली दिखा आपको। यहाँ से कुछ नदियां निकलती जिसमें एक इंपॉर्टेंट नदी निकलती जिसका नाम है लूनी। तो लूनी रिवर जो है वो अरावली की रेंज से निकलती है, राजस्थान से होते गुजरात के कच्छ में जाके कहीं गायब हो जाती है। लूनी नदी को कच्छ की गंगा भी कहा जाता है। ठीक है, तो ऐसा बोला जाता है कि अरावली रेंज जो है वो हमारी जलवायु को इफेक्ट करती है या हमारे क्लाइमेट पे इफेक्ट डालती है, क्योंकि इसी अरावली के कारण माना जाता है कि पूरा जो है वो डेजर्ट मतलब रेगिस्तान बना है। ऐसा कैसे, ज़रा हम यहाँ पे मैप के जरिए इसको समझते हैं। देखिएगा अरावली रेंज ये रही।
तो यहाँ पे देखिए, अगर हम मानसून की बात करते हैं तो दो ब्रांचेस मानसून की भारत में एंटर करती हैं। एक होती है अरेबियन सी की ब्रांच और दूसरी होती है बे ऑफ बंगाल की ब्रांच। जब अरेबियन सी की ब्रांच बार, बारिश मतलब मानसून को कैरी करते हुए, आर्द्रता को कैरी करते हुए आगे बढ़ रही है, मॉइस्चर को कैरी करते हुए भारत के पूरे हिस्से में ये बारिश कर रही हैं, रेनफॉल कर रही हैं, लेकिन ये अरावली के पैरेलल निकल जाती हैं, अरावली के पैरेलल निकल जाती हैं। तो इन अरेबियन सी के ब्रांच से तो अरावली के पीछे बारिश नहीं हो पाई। अब बे ऑफ बंगाल की ब्रांच भी भारत में एंटर करती हैं, भारत में घनघोर बारिश करती हैं और उसके बाद जाती हुई अरावली से टकराती हैं और यहीं पर बारिश कर देती हैं। मतलब अरावली का जो पीछे का एरिया है वो एक शेडो रीजन बन जाता है, जहां पर अरावली की कंडीशन के कारण, उसकी पोजिशन के कारण पीछे की तरफ बारिश नहीं हो पाती। और कोई भी जगह जहाँ पे 25 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल होता है वहां पे तो रेगिस्तान या मरुस्थल बन जाते हैं। तो हमारा ये जो पूरा थार डेजर्ट देखने को मिलता है उसका एक रीजन अरावली को माना जाता है। क्लियर हो गया। अगली बात कर लेते हैं, अरावली के बाद अगली रेंज हम चलेंगे विंध्य रेंज के बारे में। सो विंध्य रेंज एक नॉन टेक्टोनिक Mountain Range है। यहाँ पे विंध्य रेंज को गुजरात में जोबट के नाम से जाना जाता है और आपका जो बिहार का रीजन है उसमें इसे कैमूर के नाम से जाना जाता है। तो इसे कैमूर भी कहा जाता है, जोबट भी कहा जाता है, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नाम मिलते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे विंध्य रेंज जो है ये आपका ऊपर कौन सा सिस्टम आता है, गंगा रिवर का ड्रेनेज सिस्टम आता है, क्योंकि ऊपर गंगा, ब्रह्मपुत्र और उनकी ट्रिब्यूटरीज फ्लो होती हैं। नीचे से शुरू होता है पेनिनसुला इंडिया, जिसको हम प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं। तो विंध्य रेंज क्या करता है, गंगा की प्लेन रिवर्स को पेनिनसुला रिवर सिस्टम से सेपरेट करने का काम विंध्य रेंज करती है। विंध्य रेंज के नीचे आओगे तो सतपुड़ा रेंज मिलेगी और विंध्य रेंज और सतपुड़ा के बीच में एक रिफ्ट वैली बनती है और उसी रिफ्ट वैली में एक नदी बहती है जिसका नाम है नर्मदा। तो नर्मदा जो है वो एक रिफ्ट वैली में बहने वाली नदी है जो कि ब्रह्म विंध्याचल और सतपुड़ा के बीच में बहती है। तो ये जो पूरी रेंज है विंध्य रेंज, ये गुजरात के भरूच से शुरू होते हुए सासाराम बिहार तक जाती है। ठीक है, तो अरावली से तो पुरानी है लेकिन सतपुड़ा से, मतलब अरावली से तो, सॉरी, अरावली से नहीं है लेकिन सतपुड़ा से पुरानी रेंज जो है वो विंध्य रेंज है, क्योंकि सबसे पहले अरावली बना था उसके बाद विंध्य रेंज बनी थी। क्लियर हो गया इतनी चीजें। सतपुड़ा रेंज के बारे में बात करते हैं तो ऊपर हो गया कैमूर रेंज, विंध्य रेंज, नीचे आ रही सतपुड़ा, इसके बीच में से यहाँ पर आपको निकलती हुई दिखाई देगी नर्मदा रिवर। हालांकि यहाँ पर आपको सोन रिवर भी दिखेगी और जोहिला रिवर भी जो है वो यहाँ अमरकंटक से निकलती हुई दिखाई देगी। अब सतपुड़ा रेंज जो है ना, इसको हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड करके रखा है। पहले का हिस्सा राजपीपला कहलाता है, फिर हम महादेव पहाड़ियों पे आते हैं और फिर मेकाल माउंटेन पे आते हैं।
कौन कौन सी? राजपीपला, महादेव और मेकाल। इसी महादेव पर, इसी महादेव पर पचमढ़ी जो हिल स्टेशन है और जिसकी हाईएस्ट पीक क्या है? धूपगढ़ है, 1350 मीटर उसकी हाइट है। और फिर इस मेकाल रेंज पे जो कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बेसिकली फैली हुई है, इसी पे आपको मिलेगा अमरकंटक और इसी अमरकंटक से फिर नर्मदा रिवर, सोन रिवर और जोहिला रिवर निकलती हुई दिखाई देंगी। तो ये तीनों आपको सतपुड़ा रेंज के हिस्से दिखाई दे देंगे। क्लियर हो गया इतनी चीज़ें? वही चीज़ें यहाँ पे लिखी हैं, धूपगढ़ के बारे में लिखा हुआ है, धुआंधार वाटरफॉल मिलेगा, साथ ही साथ यहाँ पे ये जो रेंज है वो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में फैली हुई है, महादेव रेंज, मेकाल रेंज। आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। हमने आपको लगभग सारे रेंजेस बताई, ईस्टर्न घाट और western ghats है, रिमेनिंग जो पोर्शन है वो आपको जो है वो हमारी पेड बैचेस में या पेड कोर्सेज में अवेलेबल है, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमने हिमालय के क्लासिफिकेशन को समझ लिया और इनकी हाईएस्ट पीक्स के बारे में जान लिया। सो, आज की जो क्लास थी उस पर बेस्ड एक क्वेश्चन है, arrange the following range in order they occur from north to south. तो नॉर्थ से साउथ आने पर कौन सी रेंज है? पीर पंजाल, काराकोरम, जास्कर और लद्दाख। तो जो भी आपका आंसर होगा आप हमको कमेंट सेक्शन में बताएंगे। साथ ही साथ ईयर बुक भी अवेलेबल है 2021 की करंट अफेयर्स की Parcham के एप्लीकेशन पे, तो आप उसे भी ले सकते हैं। Thank you.